Hey guys, welcome to my YouTube channel. Guys आज के इस video में हम बात करेंगे physics viva Mein puche jaane wale top 25 prashn। ठीक है, अगर आपका भी फिजिक्स का viva होने वाला है, ठीक है, तो आपको क्या करना है, इन 25 टॉप 25 प्रश्नों को अभी तैयार कर लेना है। मैं पूरे 101% दावे के साथ कह सकता हूं कि इसके बाहर से कुछ भी नहीं पूछेगा, इसलिए कि मैंने examiner से भी बात किया है और examiner को ये क्वेश्चन सभी दिखाए, उन्होंने खुद बताया कि मैंने आज तक इससे बाहर एक भी प्रश्न नहीं पूछा है और यही प्रश्न मैं बच्चों से पूछता ही हूँ। कई examiner को मैंने दिखाया तो सभी बोले कि यही क्वेश्चन मैं पूछूंगा। तो physics viva Mein puche jaane wale top 25 प्रश्न अगर आप इनको तैयार कर लेते हो तो physics viva में आपके सभी डर खत्म हो जाएंगे, इससे बाहर आपको एक भी क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे। तो आप इन सभी प्रश्नों को अभी तैयार कर लीजिए और आपके byba में पूरे के पूरे 30 नंबर मिलेंगे। ठीक है, इसके लिए आपको कुछ भी नहीं करना है, चैनल को पे पहली बार तो सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर देना है। ठीक है, तो सबसे पहला क्वेश्चन आपके board exam में जो examiner आता है वो पूछेगा, वैद्युत क्षेत्र की परिभाषा दीजिए। ठीक है, ये क्वेश्चन हर एक examiner पूछते हैं। तो देखो, वैद्युत क्षेत्र में किसी परीक्षण आवेश पर लगने वाले बल के अनुपात को क्या कहते हैं, वैद्युत क्षेत्र कहते हैं। ठीक है, ये क्या हो गया, देखो कोई जब वैद्युत क्षेत्र है उसमें रखा कोई परीक्षण आवेश क्यू not है, उस पर लगने वाला बल एफ के अनुपात को, ठीक है, के अनुपात को वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई कहते हैं। ई बराबर एफ बाई क्यू हो गया। और इसका जो मात्रक होता है वैद्युत क्षेत्र का, ये आपको बताना है क्या हो जाएगा इसका मात्रक, ये हो जाएगा न्यूटन पर कूलाम। ठीक है, एफ की मात्रक क्या होगा, बल है, बल का मात्रक न्यूटन, और ये क्या है, आवेश का मात्रक कूलाम, न्यूटन पर कूलाम। ठीक है, अब इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे वाई examiner पूछेगा वो पूछेगा कि बल की बीमा बताओ। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बल की बीमा आपको हर एक स्टूडेंट गलत लिख कर आते हैं। गलत क्या लिखते हैं कि बल की बीमा जब भी आपसे examiner पूछेगा तो आप सिंपली जाते हो एम एल क्या लिख देते हो, एम एल टी पे माइनस टू लिख देते हो। ठीक है, हमने कई बार देखा है और कई सारे स्टूडेंट को ये गलती करते देखा है। लेकिन आपको जब भी बल की बीमा लिखना है तो इसे हर समय बड़े कोष्टक में लिखना है, यही examiner आपको देखता है। ठीक है, आपकी स्किल को देखता है कि आपने कैसे लिखा है। तो आपको ऑलवेज क्या करना है, बड़े वाले कोष्टक में ही बल की बीमा को लिखना है, सभी बीमा को, जो भी बीमा पूछा जाए आपसे। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो पूछ देगा कि बल का मात्रक क्या है। ठीक है, एसआई पूछ सकता है, सीजीएस पूछ सकता है, एमकेएस पूछ सकता है। देखो बल का जो एसआई मात्रक होता है वो होता है न्यूटन। ठीक है, बल का एसआई मात्रक न्यूटन, और बल का सीजीएस मात्रक होता है डाइन। ये जरूर examiner पूछ देते हैं कि बल का सीजीएस मात्रक बताओ। फिर एमकेएस जो पद्धति होता है वो किग्रा मीटर सेकेंड का स्क्वायर होता है। ठीक है, किग्रा मीटर सेकेंड पे माइनस टू।
ये हो गया। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे जो examiner पूछेगा वो यही क्वेश्चन पूछेगा कि एम्पियर का नियम बताओ। ठीक है, एम्पियर का नियम क्या है? तो काफी आसान है एम्पियर का नियम, आपको यही बताना है कि यदि निर्वात अथवा वायु में स्थित दो सीधे लंबे व समानांतर तारों में जिनके बीच की दूरी एक मीटर है, एक ही वैद्युत प्रवाहित करने पर तारों के बीच प्रति लंबाई प्रति के बीच प्रति मीटर लंबाई दो गुणित दस के पावर माइनस सात न्यूटन का बल उत्पन्न होता है, उसे एम्पियर का नियम कहते हैं। ठीक, बिल्कुल सरल है। आपको क्या करना है, दो यहाँ पे बोला यदि निर्वात अथवा वायु में दो में स्थित दो सीधे लंबे और समानांतर तार जिनके बीच की दूरी एक मीटर, ठीक है, ये आपको निर्वात अथवा वायु में दो तार लेना है, इनके बीच की दूरी कितना है, एक मीटर है, एक मीटर है, एक ही वैद्युत धारा इन दोनों में क्या करने पर हमें प्रवाहित करने पर, ठीक है, प्लस इसमें प्लस इसमें एक ही वैद्युत धारा प्रवाहित करने पर तारों के बीच प्रति मीटर लंबाई पर, इन तारों के बीच, ठीक है, इन तारों के बीच प्रति मीटर लंबाई पर दो गुणित दस के पावर माइनस सात न्यूटन का बल उत्पन्न होता है, उसे ही एम्पियर का नियम कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट जो क्वेश्चन आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछेगा examiner, फैराडे का प्रथम व द्वितीय नियम आपको तैयार कर लेना है। ठीक है, ये जरूर पूछते examiner, फैराडे का प्रथम नियम पूछ देंगे या द्वितीय नियम, तो इन दोनों को तैयार करके जाना है। जो जो प्रथम नियम होता है वो उसे न्यूमैन का नियम कहते हैं, और जो द्वितीय नियम होता है उसे लेंज का नियम कहते हैं, और इसे ऊर्जा संरक्षण का भी नियम कहते हैं। इन दोनों का ये जो फैराडे का प्रथम वो द्वितीय नियम है हमारे चैनल पे अवेलेबल है, आप फैराडे का नियम मंगाकर देख सकते हो। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपसे पूछे, ये पूछ देगा, अगर आप प्रथम नियम बताओगे ना तो पूछ देगा कि प्रथम नियम को और किस क्या कहा जाता है, तो आप कह दोगे इसे न्यूमैन का नियम भी कहा जाता है। द्वितीय नियम बताओगे तो बताएगा कि इसे और किस नाम से जानते हैं, तो आप कह दोगे इसे लेंज का नियम भी कहते हैं। और पूछ देगा इसे और किस नाम से जाने जाते हैं, तो आप बता दोगे ऊर्जा संरक्षण का नियम भी कहते हैं। ठीक है, इसके बाद जो examiner आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन पूछेगा वो पूछेगा कि कूलाम का नियम क्या है। ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कूलाम का नियम क्या है, ये examiner आपसे जरूर पूछेगा। इसके बाद जो नेक्स्ट, ये हमारे चैनल पे अवेलेबल है, आप जाकर देख सकते हो या पढ़ सकते हो। ठीक है, प्रकाश का परावर्तन व अपवर्तन का नियम क्या है, ये भी आपको तैयार कर लेकर जाना है। स्नेल का नियम क्या है, ये भी तैयार कर कर जाना है। इसके बाद जो examiner नेक्स्ट क्वेश्चन पूछेगा जो कि दर्पण कितने प्रकार का होता है। ठीक है, तो आप तुरंत बता देते हो कि दर्पण दो ही प्रकार के होते हैं, समतल दर्पण, उत्तल दर्पण। लेकिन नहीं, दर्पण जो होता है वो पांच प्रकार का होता है। ठीक है, ये गलती आप अपने बोर्ड एग्जाम में नहीं करना है। दर्पण पांच प्रकार का होता है। ठीक है, इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है लॉरेंज बल क्या है। ये भी examiner आपसे पूछेगा कि लॉरेंज बल क्या है, लेंज का नियम क्या है, किरचॉफ के दोनों नियमों को आपको तैयार करके जाना है, ये भी पूछेगा examiner. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ देगा कि चोक कुंडली किस सिद्धांत पर कार्य करता है। ठीक है, तो आप जानते हो कि चोक कुंडली वाटहीन धारा सिद्धांत पर काम करता है। किस धारा पर? वाटहीन धारा सिद्धांत पर कार्य करता है।
इसके बाद नेक्स्ट है कि प्रतिरोधों का समांतर क्रम श्रेणी क्रम आपको तैयार कर लेना है। समांतर क्रम आप बता दोगे कि one upon R equal one upon R one plus one upon R two plus one upon R three, ये प्रतिरोधों का है, ठीक है। ये ध्यान देना है, प्रतिरोधों का पूछा जा रहा है या यहाँ पे एक और पूछा जाता है वो मैं आपको बताऊंगा। श्रेणी क्रम में बता दोगे आप आर बराबर R one plus R two plus R three, ठीक है। जैसे ही ये क्वेश्चन आप बताते हो तो examiner के तो संधारित्र का समांतर व श्रेणी क्रम आ जाता है, ठीक है। जैसे आप प्रतिरोधों को बताओगे वैसे वो संधारित्र का पूछ देगा। संधारित्र का श्रेणी क्रम इसका ठीक उल्टा होता है, ठीक है। एक बटा के सी बराबर एक बटा के सी वन प्लस एक बटा के सी टू प्लस एक बटा के सी थ्री, और समांतर क्रम जो होता है सी बराबर C one plus C two plus C three, यानी उसका उल्टा होता है, ठीक है। तो आपको उल्टा नहीं बताना, इसी चीज को ही बताना है examiner से। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे examiner पूछेगा कि चुंबकीय आघूर्ण का मात्रक होता है, ठीक है। चुंबकीय आघूर्ण बराबर एम बराबर होता है आई इंटू ए, इसका जो मात्रक होता है एम्पियर इंटू मीटर का स्क्वायर, ठीक है। तो ये आपको बता देना है। इसके बाद नेक्स्ट आपसे पूछेगा examiner ओम का नियम क्या है, ये आपको तैयार करके जाना है। अगर देखो, अगर आप कुछ भी नहीं बताते हो ना तो उस सिचुएशन में आपको क्या कर देता है examiner, बोल देता है जिस सब्जेक्ट की byba होती है, कह देगा कि फिजिक्स की स्पेलिंग लिखो, तो आपको P H Y S I C S की स्पेलिंग तैयार कर लेना है। ये फिजिक्स की स्पेलिंग है, ठीक है, P H Y S I C S. इसके बाद नेक्स्ट आपसे examiner पूछेगा कि भौतिक विज्ञान किसे कहते हैं, ये भी आपको तैयार कर लेना है क्वेश्चन को। इसके बाद पूछ देगा कि न्यूटन की गति विषयक नियम क्या है, ये भी आपको तैयार कर लेना है, जितने नियम इन्होंने दिया है। विभव का मात्रक क्या होता है, देखो विभव V बराबर होता है W by Q, W कार्य का मात्रक जूल और Q आवेश का मात्रक कूलाम होता है, तो इसको भी तैयार कर लेना है। इसके बाद नेक्स्ट जो क्वेश्चन आपसे पूछेगा examiner, वो पूछ देगा जी गुरुत्वाकर्षण नियतांक का मान कितना होता है, तो जी गुरुत्वाकर्षण नियतांक का मान होता है जी बराबर छह दशमलव छह सात गुणित दस के पावर माइनस ग्यारह न्यूटन मीटर का स्क्वायर पर किग्रा का स्क्वायर। ये चीजें तैयार कर लेना, ये हर एक examiner जरूर पूछते हैं, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन तुरंत पूछेगा examiner आपसे कि कैपिटल जी तथा स्मॉल जी में क्या अंतर होता है। ये जो कैपिटल जी होता है ये गुरुत्वाकर्षण नियतांक का मान होता है और इसकी वैल्यू छह दशमलव छह सात गुणित दस के power minus eleven newton metre का स्क्वायर पर किग्रा स्क्वायर होता है। और ये जो होता है ये गुरुत्वीय त्वरण होता है, ये गुरुत्वाकर्षण होता है और ये क्या होता है गुरुत्वीय त्वरण होता है, और इसका जो मान होता है जी बराबर नौ दशमलव आठ मीटर पर सेकेंड होता है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है क्वेश्चन, इलेक्ट्रॉन का मान क्या होता है, ये भी examiner आपसे पूछ देता है कि भाई इलेक्ट्रॉन का मान कितना होता था। आप जानते हैं कि इलेक्ट्रॉन की जो वैल्यू होती है, मान होता है one point six into ten के पावर माइनस उन्नीस कूलाम होता है।
और इसके बाद नेक्स्ट पूछ देता है कि एप्सिलॉन not का मात्रक और म्यू नॉट का मात्रक क्या होता है। तो आपको एप्सिलॉन not का मैं बता दे रहा हूँ, एप्सिलॉन not का मात्रक होता है कूलाम का स्क्वायर, न्यूटन मीटर का स्क्वायर। तो आप इन सभी को तैयार कर ले तो हंड्रेड वन परसेंट मैं गारंटी के साथ कहता हूँ कि कोई भी examiner आपको इससे बाहर एक भी प्रश्न नहीं पूछ सकता, ये मेरी गारंटी है। तो आपका अगर फिजिक्स का viva तो इन सभी प्रश्नों को, टॉप 25 प्रश्नों को आपको तैयार कर लेना है। और जो भी अगर कंफ्यूजन है आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। तो आज के इस video में बस इतना ही, मिलूंगा एक नेक्स्ट video में, तब तक के लिए धन्यवाद।